चंडी गड़ दे विच देर रात सेक्टर चती अते सैंती दी डिवाइडिंग रूड दे बने होई चौंक दे सट लक रुपए दी रैंगलर जीप चौंक नो तोड के उस दे विचो विच पहुच गई सेक्टर चती ते ठाना पूल से इस मामले दी चांच कर रही है देर रात सड़का से देखने को मिलते हैं ऐसा ये खासा सेक्टर 37 और 36 डिवाइडिंग रूड पर बने चौंक पर देखने को मिला ये वही रैंगलर यानि की महिंदरा की रैंगलर गाड़ी है जो चौंक को तोड कर बीच वीच पहुच पहुच चुकी है फिलहाल इस गाड़ी में कौन थे या कितने लोग थे इस बात की जानकारी नहीं है आखिर कौन कौन गायल है या गायलों का अस्पतार लेके गई है फिलहाल अभी मौके पर पुलिस भी नहीं पहुची है और जिस तरह से गाड़ी की हलात देख सकते हैं गाड़ी के हलात को देखकर इस तरह लग रहा है कि जैसे ना जाने कितनी तेज गती में ये गाड़ी होगी और या तो आस्वंतुनन होने के कारण ये गाड़ी चौन के बीचों बीच पहुच चुकी है फिलहाल जो पुलिस है इस मौके की जाच कर रही है और देख रही है कि आखर इस गाड़ी में जो भी ता या गाड़ी चालक था वो अस्पिताल में है या फिर वो कही और प्राइवेट अस्पिताल में जा चुका है उते ही पुल्स इस गल्दी भी जाच कर रही है कि एहे हाथ साक तेज रफदार दे कारन होया है जाफर गड़ी देविच कोई तकनीकी फॉल्ट आया है पुल्स सारे पहलू आदी बारी की दिनाल जाच कर रही है अते जाच तो बाद ही साफ हो सकेगा के आतर इनी मेंगी कारनों कोई तेज रफदार नाल चुला रहा सी जाफर की से तकनीकी समस्यादे कारन गड़ी जौम ने विचोविच मौच गए जैक पाने टीवी लेई चंडी गड़तों कुल्दीप कुमार दी रिपोर्ट